श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित ही होंगे। दर्शकों, होली रंगों का त्यौहार है, पर इसी के साथ में ये हमारे कष्टों को भी समाप्त कर सकता है। कैसे, आज मैं आपको इस वीडियो में वही बताऊंगी। एक ऐसा अचूक उपाय बताऊंगी जिससे आपके जीवन में चल रही कठिन से कठिन और बड़ी से बड़ी समस्या भी हल होगी। अगर आप किसी से परेशान हैं, कोई व्यक्ति आपको लगातार परेशान कर रहा है, या फिर आप कर्ज से परेशान हैं, आपका कोई कार्य है जो बहुत समय से अटका हुआ है और टलता ही जा रहा है, वह सफल नहीं हो रहा है, किसी विशेष कार्य को आप पूर्ण करना चाहते हैं, तो आज मैं उसके लिए आपको एक विशेष और अचूक उपाय बताऊंगी। यह उपाय आपको 17 मार्च के दिन करना है। 17 मार्च, 18 मार्च को होली है, यानी होली के एक रात एक दिन पहले आपको यह उपाय करना है और रात्रि को आपको यह उपाय करना है जब होली का दहन होगा। आपके घर के आसपास जहाँ भी होलिका का दहन होगा आपको वहाँ जाना है और आपको एक लौंग का जोड़ा और कपूर की डली, आपको 2 कपूर की डली और एक लौंग का जोड़ा। ध्यान रखिएगा कि लौंग फूल वाला होना चाहिए, बिना फूल वाला लौंग आपको नहीं लेना है, नहीं तो यह उपाय कार्य नहीं करेगा। आपकी जो भी मनोकामना है, चाहे वह किसी भी प्रकार की हो, पैसों से जुड़ी कोई कामना है आपकी, धन से जुड़ी कोई कामना है आपकी, या फिर किसी कार्य को आप पूर्ण करना चाहते हैं, कर्जे को समाप्त करना चाहते हैं, उसकी कामना करते हुए वह लौंग का जोड़ा और 2 कपूर की आपको गोलियां या बाटी या जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जो भी आपके पास मौजूद हो, वह ले लें। और जो होली का दहन हो रहा है उसमें पूरे श्रद्धा भाव से उस लौंग के एक जोड़े को और कपूर की डली को आप डाल दें और अपनी मनोकामना को कह दें। आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण होंगी। आप देखेंगे कि 2 से 3 दिन में ही आपका जो कार्य है वह सफल हो जाएगा। आपकी धन से संबंधित समस्या भी धीरे-धीरे हल होने लगेगी। आपके लिए धन के रास्ते खुलेंगे, व्यापार अच्छे से चलेगा और आपकी कोई मनोकामना है वह भी अवश्य ही पूर्ण होगी। आपको बस एक छोटा सा कार्य करना है। होलिका दहन के दौर-, दौरान आपको एक लौंग का जोड़ा और 2 कपूर की बाती डाल देनी है उसमें। यह उपाय बहुत ही अचूक है और कारगर उपाय है। आप इस उपाय को करिए और अगर आपके घर पर आपको लगता है किसी की बुरी नज़र है तो होलिका दहन की अगली सुबह होली के दिन आप होली की राख को थोड़ी सी एक मुट्ठी राख को ले आएं और किसी लाल कपड़े में अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर बांध दें, जिससे अगर आपके घर में किसी की बुरी नज़र होगी तो वह समाप्त हो जाएगी, उसका तोड़ निकल जाएगा।
वह समस्या संपूर्ण तरीके से समाप्त हो जाएगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, अगर आपको मेरा यह उपाय अच्छा लगा हो, मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को आप प्रेस कर दीजिए, जिससे क्या होगा कि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, हर हर महादेव। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।